तो है दोस्तों, आप सबका स्वागत है FANTASY CRIC FAN के एक और नए वीडियो पे। दोस्तों इस वीडियो में कवर कर रहे जो इंग्लिश वनडे कप का मैचेस के लिए जाएंगे D E R versus G A L के बीच में। गाइस हम लोग यहाँ पे बात करेंगे प्लेयर बाय एनालिसिस की एंड एक प्लेयर के बारे में पूरा डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे। साथ ही बात करेंगे batting order, possible playing eleven and guys एक प्लेयर के बारे में पूरा इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। गाइस ये लॉस कवर मैचेस के लिए जाएंगे क्योंकि देखो अभी तक ई सी एस टी टेन और झारखंड टी ट्वेंटी लीग से ये काफ़ी बेहतरीन मैचेस खेले जा रहे हैं। तो हम रॉयल लंदन कप का जो मैचेस कवर करेंगे इसमें आपको विनिंग करने की हाईएस्ट चांसेस रहेंगे। तो आप सब लोग वीडियो को प्लीज़ से एंड तक देख लीजिएगा। और गाइस सबसे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि गाइस इससे रिलेटेड अगर हम किसी भी दूसरी वीडियो को जब भी गाइस अपलोड करेंगे उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचेगी। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो गाइस चलते हैं प्लेयर पे एनालिसिस कर लेते हैं। और दोस्तों सबसे पहले तो आप सब वो TELEGRAM CHANNEL देख रहे हो जहाँ पे एक विनिंग टीम अपडेट की जा रही है। हालांकि झारखंड टी ट्वेंटी लीग और ई सी एस टी टेन अच्छे नहीं जा रहे, पर गाइस हम काफ़ी इंटरनेशनल मैचेस अच्छे टीम प्रोवाइड कर रहे हैं और सब लोग ऑलरेडी ऑलमोस्ट अच्छे खासे विनिंग कर रहे हैं। रीज़न हारने का गाइस यहाँ पे देखो अभी रिसेंट मैचेस में कोई इंटरनेशनल मैचेस अच्छा चल नहीं रहा है। हालांकि अभी जो रॉयल लंदन कप है ये वनडे का वनडे मैचेस के लिए जा रही है, एक आपको काफ़ी अच्छे मैचेस देखने को मिलेंगे। तो हम लोग यहाँ पर डिटेल ही कवर करेंगे, सिर्फ आपको वीडियो के एंड तक देखना है। और गाइस आप अच्छे से कमेंट करके आप हमें जितना अच्छे मोटिवेट करोगे उतनी अच्छी आपको टीम देखने को मिलेंगे। तो ये सब निर्भर आप पे करता है कि आप हमें कितना सपोर्ट कर रहे हो। तो सबसे पहले जो आप TELEGRAM CHANNEL पर नए हैं सब लोग जुड़ जाइए, at rate FANTASY CRIC FAN search कर लो अपने टेलीग्राम पे जाके। जो मेरे एक फाइनल अपडेटेड टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दी जाएंगे। तो कुछ नहीं करना है, at rate FANTASY CRIC FAN search करके आप सब लोग लास्ट मिनट तक हमारे TELEGRAM CHANNEL पर जरूर से एक्टिव रहेगा। जो भी एक विनिंग टीम अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप के बाद आपको टीम TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दी जाते हैं। ओके, तो हम चलते हैं प्लेयर बाय एनालिसिस कर लेते हैं और आप सब लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL पर जरूर से एक्टिव रहिएगा। तो गाइस ये मुकाबला खेला जाएगा D E R versus G L A के बीच में। गाइस ये रॉयल लंदन कप का तीसरा मैच खेले जाएंगे लगभग साढ़े तीन बजे करीब में। और आप सबको जो एवरेज स्कोर देखने को मिलेंगे 190 से 230 के बीच में आपको रन बनते होना जाएंगे। ये फर्स्ट रनिंग एवरेज स्कोर है। वही गाइस बात करते हैं यहाँ पर डी ई आर के टीम, तो रिसेंट तीन मैचेस में तीनों मैचेस लॉस किए। वही गाइस जो जी एल ए की टीम रिसेंट तीन मैचेस में दो मुकाबले वन किए हैं गाइस, सॉरी दो मैचेस यहाँ पर दो मैचेस वन किए, एक मैचेस लॉस किए गाइस। यहाँ पर थोड़ी मुझे मुझे टाइपिंग करने में साथ मिस्टेक होंगे। तो यहाँ पर जो जी एल ए की टीम रहेगी तीन मैचेस लॉस, दो मैचेस वन किए, एक मैचेस सिर्फ लॉस किए, नोटिस कीजिएगा। हाँ, और जो TELEGRAM CHANNEL पर टीम मिलेगी at rate FANTASY CRIC FAN, आपको सेम ऐसे ही सर्च करना है। पहला लेटर कैपिटल होना चाहिए, उसके बाद FANTASY CRIC FAN आप सर्च करके TELEGRAM CHANNEL को हमारे ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो गाइस अब हम एक प्लेयर के बारे में पूरा डिटेल्स में कवर कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर डी ई आर के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो आपको हैरी थॉमस के साथ ओपनिंग बैटिंग करने के लिए आएंगे।
ये आपको जो रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस बताएंगे, तो आप सबसे पहले प्लेइंग इलेवन देख लो, उसके बाद हम नीचे अब सारे प्लेयर का रिकॉर्ड भी दिखा देंगे आपको। तो यहाँ पे ब्रुक्स भी खेलने वाले विकेट कीपिंग से फैनी भी खेलेंगे और गाइस अंजू डाल भी इस मैच में खेलने वाले हैं। एलेक्स जो टीम के कप्तान और इनका बीपीएल परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन रहा, मैच इस मैच में खेलेंगे, कौन और खेलने वाले हैं। और गाइस नील, नीलेश भी खेलने वाले हैं इस मैच में। गाइस वेन और रबी और एम पॉल भी इस मैच में खेलेंगे। ये रही जो डी ई आर के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अब बात करते हैं यहाँ पर जी ए एल के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो गाइस आपको यहाँ पर हमीश रदरफोर्ड इस मैच में आपको खेलते होना जाएंगे, निकोलस के साथ ओपन कर रहे हैं और गाइस इनकी परफॉर्मेंस भी रदरफोर्ड का काफ़ी बेहतरीन आपको देखने को मिलेंगे। अभी रिसेंट मैचेस भी चेक करेंगे, स्टीवन खेलने वाले, किरण भी इस मैच में खेलेंगे, वैली भी खेलने वाले हैं और गाइस टॉम भी खेलेंगे, जैम कॉक भी इस मैच में खेलने वाले हैं, टेलर भी खेलेंगे, उसके बाद लोकेश भी, लोकेश कैरी भी इस मैच में खेलेंगे, एंडी भी खेलेंगे और मिचिल भी इस मैच में खेलने वाले हैं। ये रही और जी एल ए के पॉसिबल लाइनअप। तो यहाँ पर ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है, आप स्क्रीनशॉट लेकर पॉसिबल लाइनअप मिला लीजिएगा। हालांकि ड्रीम इलेवन अब पॉसिबल लाइनअप भी शो कर रहा है, तो वहाँ पर भी आप पॉसिबल लाइनअप देख सकते हो। ये बैटिंग ऑर्डर भी रहेगा गाइस, बैटिंग ऑर्डर देख सकते हो आप, बैटिंग ऑर्डर से हिसाब से टीम बनाएगा, अच्छे खासे विनिंग कर पाओगे। हालांकि मैं आपको टीम TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दूंगा, पर गाइस खुद के रिसर्च से भी टीम बनाया करो, आप अच्छे खासे प्रॉफिट में चलो। गाइस देखो दिल की सुनो, दिल को जितने भी आप सुनोगे उतने अच्छे प्रॉफिट में चलोगे। गाइस अपने मन को सुनो, लो, लोग जो कहते हो कहने दो, सिर्फ जो अगर आप खुद की सुनने लगोगे ना जिस दिन से, उस दिन आपको कामयाबी आपको खुद मिलने लगेंगी। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिएगा। हालांकि हम सबसे पहले एल ओ ए के प्लेयर स्टैटिक्स चेक करेंगे, तो आप सब लोग यहाँ पर थोड़ी ध्यान से सुनिएगा। तो गाइस जी एल ओ की ओर से हेमिश रदरफोर्ड ओपनिंग करते हैं, बैटिंग करते हैं और गाइस इनकी रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो पहले मुकाबले सात का स्कोर, दूसरे मैचेस में छियासी और लास्ट मैचेस साठ का स्कोर। इनकी जो दूसरी मैचेस छियासी का स्कोर देखे आपके मन में आइडिया आ रहा होगा कि टीम के कैप्टन भी रहेंगे तो आपको अच्छे खासे रन बनाकर दे सकते हो। तो आप इन्हें मोस्टली बात करें तो आप ग्रैंडली के टीम में इन्हें कैप्टन ट्राई कीजिएगा। स्मॉली के टीम में जब आप प्लेयर ट्राई करके चल सकते हो, जो कि कभी देखो हिटर बैट्समैन है, कभी कभार आपको हिटिंग करके दे सकता है। विकेट्स भी इसका गिर सकता है क्योंकि ये रुक कर खेलेगा नहीं तो शायद इसका विकेट्स गिरे। तो गाइस मैं पूरा कंफर्म तो कहूँगा नहीं, पर गाइस आपको अच्छे खासे ऑप्शंस हो सकता है स्मॉली के लिए और आप सब लोग इसको स्मॉली के टीम में ट्राई करके जरूर से चलेगा। उसके बाद निकोलस की बात करें तो रिसेंट तीन मैचेस ओपनिंग बैटिंग की है, चौदह और तैंतीस और चार का स्कोर किया। देखो गाइस अगर आप ड्रॉप करना चाहते हो ना तो आप इसे ड्रॉप कर सकते हो। रीज़न इनकी रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस में कुछ खास बेहतर देखने को मिलेंगे भी नहीं, स्ट्राइक रेट भी इनका कुछ खास अच्छा नहीं है और रिसेंट फॉर्म भी मुझे खास अच्छा दिख नहीं रहा। तो गाइस इस रीज़न हम इसे ड्रॉप कर रहे हैं, आप इन्हें ग्रैंडली के टीम में ट्राई करके चलेगा। स्टीवन की बात करो तो अभी तक इनके रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस तो आपको ठीक ठाक ही देखने को मिलेंगे। एक एवरेज प्लेयर आपको एवरेज पॉइंट देकर जाएंगे। इन्होंने पहले मुकाबले पंद्रह का स्कोर, दूसरे मैचेस में पंद्रह पर जीरो विकेट जहाँ पे छः ओवर के बॉलिंग और दूसरी मैचेस में सोलह पर एक विकेट। गाइस इनकी परफॉर्मेंस देखो, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉली के लिए। गाइस आपको वन डाउन बैटिंग भी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं अच्छे खासे ऑप्शंस हो सकते हैं स्मॉली के लिए। गाइस आप सब लोग इनको स्मॉली के टीम में ट्राई करके जरूर से चलेगा। उसके बाद अगर किरण क्लर्सन नजर आएंगे जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेल चुके हैं, तीनों मैचेस में इनकी परफॉर्मेंस ओवरऑल बहुत बेहतरीन रही है। पहले मुकाबले साठ का स्कोर, दूसरे मैचेस पंद्रह और लास्ट मैचेस इक्कीस का स्कोर किए। स्मॉली के टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। ग्रैंडली के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कप्तान स्मॉली के टीम में सब लोग एज अ प्लेयर आप ट्राई करके जरूर से चलेगा। वैली रोड जो कि रिसेंट तीन मैचेस खेल चुके हैं, फिफ्टी लगा चुके हैं गाइस, एट का स्कोर लास्ट में यहाँ पर थ्री गाइस यहाँ पर इन्होंने सैंतीस का स्कोर भी कर था। गाइस कहने का मतलब ये कि स्मॉली के टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। गाइस रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस अब देखो यहाँ पर टॉम या वैली में से किसी एक को ट्राई कीजिएगा। वैली काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, आप इनके साथ ही जाएगा जो कि आपको काफ़ी अच्छे पॉइंट्स इस मैच में दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जेम कॉक नजर आएंगे जो कि अभी तक इनकी परफॉर्मेंस चेक करें तो ओवरऑल इन्होंने पहले मुकाबले बाईस पर तीन विकेट निकाले थे, दस ओवर के बॉलिंग किए थे। और दोस्तों उसके बाद दूसरे मैचेस में तैंतीस का स्कोर तीन विकेट निकाले थे, छः ओवर बॉलिंग किए थे। और तीसरे मैचेस में इन्होंने छः पर जीरो विकेट जहाँ पे सात ओवर के बॉलिंग, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। ग्रैंडली कॉम्बिनेशन हो तो कैप्टन वाइस कप्तान ट्राई कीजिएगा। स्मॉली के टीम में सब लोग एज अ प्लेयर आप ट्राई करके चल सकते हो। आप सब नोटिस कीजिए ग्रैंडली कॉम्बिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, तो आप ग्रैंडली के टीम में कैप्टन वाइस कप्तान ट्राई करके चलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर कैलम और टेलर की बात करूँ तो अभी तक रिसेंट इनकी तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो पहले मुकाबले नौ का स्कोर करके एक विकेट निकालते दस ओवर के बॉलिंग किए थे। दूसरी मैचेस में छत्तीस का स्कोर करके एक विकेट निकालते सात ओवर बॉलिंग। तीसरे मैचेस में तीन पर एक विकेट जहाँ पे एक ओवर के बॉलिंग। ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे ऑप्शन स्मॉली के टीम में एज अ प्लेयर आप ट्राई करके जाना चाहते हो तो आप सब ट्राई करके बिल्कुल चलेगा। लूके कैरी की बात करूँ तो रिसेंट अभी तक तीन मैचेस खेल चुके हैं। पहले मुकाबले चौदह पर दो विकेट जहाँ पे दस ओवर के बॉलिंग किए थे। दूसरे मैचेस में आठ पर दस विकेट। लास्ट मैचेस इन्होंने अठारह पर एक विकेट निकाला था, सात ओवर के बॉलिंग, एक विकेट टेकर्स गाइस नजर आएंगे, अदरवाइज ये बैटिंग करेंगे नहीं, बॉलर है तो बैटिंग कंफर्म नहीं करेंगे, पर आपको जो बॉलिंग से विकेट्स निकालकर अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकते हैं। तो आपको ट्राई करना है, ट्राई करने का इच्छा करें तो ट्राई कीजिएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर एंडी नजर आएंगे जो कि अभी तक रिसेंट तीन मैचेस खेले थे। पहले मुकाबले नहीं तो इनको बैटिंग करने का मौका मिला था, नहीं तो बॉलिंग करने का मौका मिला था। दूसरे मैचेस में इन्होंने जीरो विकेट जहाँ पे आठ ओवर के बॉलिंग और तीसरे मैचेस में बारह पर जीरो विकेट सात ओवर के बॉलिंग। ग्रैंडली के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर स्मॉली के टीम में गाइस हम इनको ड्रॉप करके जाएंगे। रिचल गाइस सॉरी मिचेल की बात करें तो अभी तक रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस तो टीम के देखे तो अगर स्मॉली के टीम आप इन्हें कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। रीजन देखो इन्होंने पहले मुकाबले दो विकेटें दस ओवर के बॉलिंग, उसके बाद तीन विकेटें दस ओवर के बॉलिंग, लास्ट मैचेस इन्होंने चार विकेटें। गाइस इनकी परफॉर्मेंस देखो दो तीन चार, यानी कि गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट स्मॉली के लिए। ग्रैंडी कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कप्तान स्मॉली के टीम में सब लोग एज अ प्लेयर ट्राई कीजिएगा। गाइस अगर आप चाहो तो रेफरेंशियल जाना तो आप इन्हें ग्रैंडली के टीम स्मॉली के टीम में भी कैप्टनसी ट्राई करके जरूर से चलेगा। बेंच प्लेयर से बात करें तो आपको रोमन वॉलकर नजर आएंगे जो कि रिसेंट एक मैचेस खेले थे जहाँ पे मिडिल ऑर्डर बैटिंग किए थे, एक विकेट निकालते दस ओवर के बॉलिंग खेलेंगे तो आप इन्हें ग्रैंडली की टीम में ट्राई कीजिएगा। बाकी अगर टीम में जो भी चेंजेस होंगे इसकी अपडेट आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पे कर दी जाते हैं, जहाँ पे at rate FANTASY CRIC FAN search करके सब लोग जुड़े हुए हैं ऑलरेडी, ऑलमोस्ट बहुत अच्छे विनिंग कर रहे हैं और आप सब वहाँ पर जुड़ जाइए। विनिंग करना है तो अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे डी ई आर के रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस, तो आपको कैरी नजर आएंगे जो कि बेले के साथ ओपनिंग बैटिंग कर रहे हैं। रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो पहले मुकाबले छः का स्कोर, दूसरे मैचेस में दो और लास्ट मैचेस इन्होंने पैंतालीस का स्कोर किया था। गाइस एक एवरेज प्लेयर रहेंगे, टीम के ओपनिंग बैटिंग कर रहे हैं तो यही काफ़ी अच्छे ऑप्शंस हो सकते हैं। चाहो तो अपने स्मॉली के टीम में ट्राई करना तो आप ट्राई कीजिएगा, उनसे बेहतर आपको यहाँ पर अगर गोल्डमैन नजर आएंगे जो कि रिसेंट अभी दो मैचेस में इन्होंने शतक झड़ चुके हैं। पहले मुकाबले 116 का स्कोर, दूसरे मैच में 12 का ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे ऑप्शन स्मॉली के टीम में सब लोग एज अ प्लेयर ट्राई कीजिए। ग्रैंडली की टीम में कैप्टन वाइस कप्तान आप ट्राई करके जा सकते हो। उसके बाद ब्रो गेस्ट नजर आएंगे जो कि रिसेंट तीन मैचेस खेल चुके हैं। पहले मुकाबले 40 का स्कोर, दूसरे मैचेस चौहत्तर और लास्ट मैचेस तीन का स्कोर। स्मॉली के टीम के लिए गाइस ब्रुक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके पास जो ये वनडे का अच्छे खासे प्लेयर है गाइस, इनके पास जो एक्सपीरियंस है वनडे का काफ़ी बेहतरीन और स्मॉली के टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट। स्मॉली के टीम में सब लोग ट्राई करके चलेगा। थॉमस वर्ड को ग्रैंडली के टीम में ट्राई कीजिएगा। रीज़न देखो कभी कभार ये बॉलिंग करेंगे नहीं भी करेंगे। अभी तक रिसेंट दो मैचेस खेल चुके हैं। पहले मुकाबले बारह का स्कोर, दूसरे मैचेस में अट्ठाईस का स्कोर करके जीरो विकेटें, छः ओवर के बॉलिंग ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे ऑप्शन रहेंगे। स्मॉली के टीम में गाइस हम इन्हें ड्रॉप करके जाएंगे। उसके बाद और फैनी की बात करें तो रिसेंट अभी तक इनकी तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो तीनों मैचेस में इन्होंने बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दिया था। पहले मुकाबले छः का स्कोर कर जीरो विकेट जहाँ पे दस ओवर के बॉलिंग और दूसरी मैचेस में तिरानवे पे दो विकेट, नौ ओवर के बॉलिंग लास्ट मैचेस इन्होंने इक्यावन पर एक विकेट। वाइस कप्तान के लिए एक भयंकर पिक। अगर आप ग्रैंडली की टीम में या फिर स्मॉली की टीम में कैप्टन वाइस कप्तान आप ट्राई करके जरूर से चलेगा। बाकी अगर टीम में कैसे जो भी चेंजेस होंगे इसकी अपडेट आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएंगे, तो आप सब लोग यहाँ पर TELEGRAM CHANNEL पर जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद एलेक्स की की बात करें तो रिसेंट मैचेस इन्होंने ये खेला था चौदह का स्कोर, टीम के कैप्टन भी है, ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे ऑप्शन रहेंगे तो आप उन्हें ग्रैंडली के टीम में ही ट्राई करके चलेगा। उसके बाद हैरीवे हैरीवे की बात करें तो गाइस इनके स्टार्ट देखो रिसेंट एक मैच है अड़तीस का स्कोर, ग्रैंडली के लिए ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे स्मॉली के टीम में, इनको हम ड्रॉप करके चलेंगे। माइथू की बात करें तो रिसेंट अभी तक तीन मैचेस खेल चुके हैं। पहले मुकाबले बीस का स्कोर, दूसरे मैच में बीस और लास्ट मैचेस इन्होंने जीरो का जीरो विकेट का। देखो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, ऑप्शन रहेंगे ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे। स्मॉली के टीम में गाइस हम इन्हें ड्रॉप करके चलेंगे। उसके बाद अंजू डाल जो कि रिसेंट दो मैचेस खेल चुके हैं, रन से नहीं और विकेट से भी नहीं, कुछ से भी कुछ खास बेहतर इनका परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेंगे नहीं, तो आप इन्हें ड्रॉप करना चाहते हो तो ड्रॉप करके ही चलेगा। उसके बाद एलेक्स थॉमस रिसेंट दो मैचेस इन्होंने पहले मुकाबले चौबीस का स्कोर करके दो विकेटें निकालते दस ओवर के बॉलिंग, ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगा, तो स्मॉली के टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और आप सब लोग इनको स्मॉली के टीम में ट्राई करके जरूर से चलेगा। उसके बाद रवि रामपोल जो कि रिसेंट दिन की तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो पहले मुकाबले एक विकेटें, दूसरे मैचेस में पच्चीस पर जीरो विकेटें, लास्ट मैचेस इन्होंने जीरो विकेटें। गाइस कुछ खास बेहतर आपको इनका स्टार्ट्स देखने को मिलेंगे नहीं, पर ग्रैंडली के लिए एक डिफरेंशियल पिक रहेंगे, तो आप इन्हें ग्रैंडली के टीम में ट्राई कीजिएगा। उसके बाद बेन एटकिंसन की बात करें तो रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस चेक करें तो पहले मुकाबले दो विकेटें, उसके बाद गए जीरो विकेटें, लास्ट मैचेस जीरो विकेटें। ग्रैंडली के लिए ठीक ठाक ऑप्शंस स्मॉली के टीम में गाइस अगर आप ट्राई करना चाहते हो, रिस्क लेना चाहते हो तो आप ट्राई करके इनको जा सकते हो, रिस्क कवर कर पाओ तो इनको ट्राई कीजिएगा, वरना आप ड्रॉप करके जा सकते हो। नीलेश की बात करो तो रिसेंट तीन मैचेस की परफॉर्मेंस तो कुछ खास बेहतर आपको देखने को मिलेंगे नहीं, कॉर्नर के भी कुछ खास बढ़िया नहीं रहा, तो आप इन्हें दोनों को ड्रॉप कीजिएगा। हालांकि इसमें जो मेरी फाइनल टीम रहेगी आपको TELEGRAM CHANNEL पर हम अपडेट कर देंगे, तो आप सब हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिए। At the rate FANTASY CRIC FAN search करके जुड़ सकते हो, या फिर इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी लिंक है, तो चाहो तो आप हमारे लिंक से भी जुड़ सकते हो। तो गाइस अब हम चलते हैं प्लेयर बाय एनालिसिस कर लेते हैं अपने Dream11 team पर। तो गाइस स्टार्ट करते हैं यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो गाइस देखो इस पिच पर बैट्समैन को काफ़ी अच्छी हेल्प मिलती है, तो हम यहाँ से बैट्समैन को ट्राई करेंगे और ऑलराउंडर फोकस करेंगे। तो गाइस सबसे पहले अब बात करेंगे DER के प्लेयर स्टार, तो ब्रुक्स काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, वन डाउन बैटिंग करने के लिए आएंगे और रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन, तो आप सब लोग इनको ट्राई कीजिएगा, आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगे, तो काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे स्मॉली के लिए। ग्रैंडली के टीम में कैप्टन वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर अगर आप चाहो तो अंजू डाल को ट्राई करके इस मैच में चल सकते हो। मेरे हिसाब से हम इस मैच में इनको ड्रॉप करके ही जाएंगे, अगर आप चाहो तो ट्राई करना, तो आप सब ट्राई कीजिएगा। और कैसे ऑलराउंडर सेक्शन से बात करूँ तो फैन काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे स्मॉली के लिए। गाइस ग्रैंडली के टीम में कैप्टन वाइस कप्तान, स्मॉली के टीम में भी चाहो तो आप एज अ प्लेयर ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद आपको मैट की बात करें तो अभी तक तो उनका ओवरऑल परफॉर्मेंस कुछ खास बेहतर मुझे दिखा नहीं। रामपुर को इस मैच में ट्राई किए बॉलिंग सेक्शन से गाइस कुछ खास यहाँ पर आपको प्लेयर देखने को मिलेंगे नहीं, तो अगर आप चाहो तो यहाँ से वैन एक्टिंग्स को इस मैच में ले जा सकते हो, जो कि डिफरेंशियल पिक के तौर पे काम करेंगे। शायद अगर चल दे तो आपको वन साइडेड क्लीनशिप करा कर दे सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखो हमारे पास कुछ खास ऑप्शंस है नहीं, तो हम यहाँ से जो प्लेयर DER को से चार ही प्लेयर को ट्राई करेंगे, जो कि हम यहाँ से इनके साथ जा रहे हैं, जो कि टॉम हेड काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहेंगे स्मॉली की टीम के लिए। अगर आप टीम में चेंजेस करना चाहते हो अपने मुताबिक तो चेंजेस कीजिएगा। अब यहाँ पे देखो रदरफोर्ड जो कि टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग करेंगे और रिसेंट मैचेस में इनकी बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस, क्लर्सन को इस मैच में ट्राई करके जा रहे हैं। अब यहाँ पे एक प्लेयर आपको चेंजेस कर सकते हो, जो कि अगर चाहो तो यहाँ से रूट को भी इस मैच में ट्राई करके जरूर से चलेगा, जो कि शायद आपके लिए अच्छे खासे ऑप्शन हो सकते हैं। कुक्स को इस मैच में ट्राई किए हैं, बाकी टेलर के साथ जा रहे हो, वाइस कप्तान कैप्टन मेरे सेफ चॉइस रहेंगे। सात चार का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेंगे। ये मेरी सेफ टीम एंड कह सकते हैं कि एक विनिंग टीम बनकर तैयार हो चुकी है। मैंने आपको एक बॉलर के बारे में बताया था, जो कि शायद अगर आप इस बॉलर के बारे में जानते होंगे तो आप इन्हें कैप्टन ट्राई करने की कोशिश करेंगे तो कर लीजिएगा। मिचिल को अगर आप चाहो तो इस मैच में कैप्टन भी ट्राई कर जा सकते हो, जो कि अभी तक इनकी रिसेंट मैचेस में बहुत अच्छे विकेट्स निकाल चुके हैं। जो मेरी वाइस कप्तान देखो अब यहाँ पर डिफरेंशियल पिक रहेंगे, सात परसेंट सिलेक्ट परसेंट कैप्टनसी, अगर चल दे तो वन साइडेड आपको विनिंग करवा कर देंगे दे सकते हैं। और अदरवाइज देखो रदरफोर्ड ग्रैंडली के लिए अच्छे खासे ऑप्शन रहेंगे, तो आप उन्हें ग्रैंडली के टीम में भी कैप्टन ट्राई करके जा सकते हो। बाकी आप इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। जो भी मेरे एक फाइनल टीम रहेगी TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दे जाएंगे, तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है और आप सब लोग हमारे TELEGRAM CHANNEL पर लास्ट मिनट तक जरूर से एक्टिव रहेगा। तो गाइस मिलते हैं इस वीडियोस में किसी नेक्स्ट वीडियो को prediction के साथ।